तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे, अगर आप IGNOU में जुलाई 2024 सेशन में न्यू Admission लेने वाले हैं तो आपके लिए तीन नए अपडेट जारी किए गए हैं जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और आज मैं आपको इसी के बारे में पूरा डिटेल में बताने वाला हूं, तो वीडियो को पूरा देखिए। और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट और नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि सभी अपडेट आपको मिलते रहे। सबसे पहले अगर आप जुलाई 2024 सेशन में IGNOU के किसी भी प्रोग्राम में Admission लेना चाहते हैं तो Admission का फॉर्म किस तरीके से फिलअप कर सकते हैं, कैसे डायरेक्ट Admission ले सकते हैं, तो उसके लिए आप ये वीडियो देख सकते हैं। इसमें मैंने रजिस्ट्रेशन से लेकर के आईडी कार्ड डाउनलोड करने तक का पूरा प्रोसेस अच्छे से बता रखा है। इस वीडियो का लिंक मैंने नीचे दे रखा है। और अब बात करते हैं इस वीडियो के बारे में। तो जो सबसे पहला अपडेट आया है उसके अकॉर्डिंग आपको Admission Portal पर आना होगा। इसका लिंक मैंने नीचे दे रखा है। यहाँ पर आने के बाद आप नीचे करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा कॉमन प्रोस्पेक्टस। इसको आप ध्यान से देख लीजिए। इस पर आप क्लिक करेंगे तो एक पीडीएफ फाइल ओपन होगा जो कि ये है। अगर यहाँ पर क्लिक करने के बाद ये ओपन नहीं होता है तो इस पीडीएफ फाइल को आप हमारे Telegram Channel से डाउनलोड कर सकते हैं। आपको कॉमन प्रोस्पेक्टस यहाँ पर लिख करके सर्च करना होगा तो ये जो पीडीएफ फाइल है आपको मिल जाएगा। ये हमारा Telegram Channel है, लिंक मैंने नीचे दे रखा है। तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद ये जो आपका पीडीएफ फाइल ओपन होता है ये जुलाई 2024 सेशन का है। और इसमें यह रहता है कि इसमें आपको IGNOU के बारे में पूरा बताया जाता है कि IGNOU के क्या कायदे कानून है, क्या रूल्स है और इस पर Admission के लिए आपको कितने प्रोग्राम ऑफर किए गए हैं और उन प्रोग्रामों में Admission लेने के लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहना चाहिए, कितना फीस है, ड्यूरेशन कितना है, वो सब चीजें यानी कि सब कुछ आपको इसमें बताया जाता है। जैसे कि मान लीजिए कि यहाँ पर मैं सर्च करता हूँ BAM, तो यहाँ पर सर्च करने के बाद जैसे ही आप एंटर करेंगे तो यहाँ पर आ जाता है। इसको आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो इसके बारे में सभी जानकारी यहाँ पर आपको दे दिया जाता है। और यहाँ पर अगर आप दोबारा से क्लिक करते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पर करता हूँ, तो आपको और भी डिटेल यहाँ पर बताया जाता है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं BAM bachelor of arts, इसे आप इंग्लिश मीडियम हिंदी मीडियम से कर सकते हैं। ये तीन साल का प्रोग्राम है और मैक्सिमम ड्यूरेशन है छह साल, यानी कि आपका Admission छह साल तक वैलिड रहता है। बीच में अगर आप पढ़ाई वगैरह छोड़ देते हैं तो बाद में आप कंटिन्यू कर सकते हैं। Admission फीस है पैंतालीस सौ रुपए। इसमें आप जनवरी सेशन जुलाई सेशन में Admission ले सकते हैं। और यहाँ पर देखिए आपको और क्या क्या चीजें बताया गया है, जैसे कि बैचलर डिग्री के जो प्रोग्राम है, जैसे कि बैचलर ऑफ आर्ट्स इकोनॉमिक्स, ये मेजर तौर पर यानी कि four year under graduate programme के अंतर्गत और ऑनर्स के रूप में भी आपको दिया जाता है। तो Admission Portal पर आपको बताना होगा कि आप ऑनर्स से करना चाहते हैं या फिर मेजर से करना चाहते हैं। ऑनर्स से करते हैं तो आपको ये तीन साल का मिलेगा, यानी कि तीन साल में आप इसको पूरा कर सकते हैं, और मेजर से करते हैं तो इसको आप चार साल में पूरा कर सकते हैं। तो तीन साल और चार साल के जितने भी प्रोग्राम है तो यहाँ पर तीन और चार दोनों ही ऑप्शन दिए गए जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। जिस भी प्रोग्राम में तीन और चार साल का ऑप्शन दिया गया है वो आपको यहाँ पर बता दिया जाता है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं इस पीडीएफ फाइल में। तो Admission के लिए कौन कौन से प्रोग्राम ऑफर किए गए हैं बाकी सब कुछ आपको इस पीडीएफ फाइल में बता दिया जाता है। तो Admission लेने से पहले आप इसको एक बार जरूर चेक कीजिए। दूसरा क्या है कि ये जो आपका Admission Portal है यहाँ पर अभी बहुत से एरर है, जैसे कि प्रोग्राम इंफॉर्मेशन पर क्लिक करने के बाद अगर आप यहाँ पर बी सर्च करेंगे तो यहाँ पर आपको नहीं मिलेगा। तो इसको लेकर के आपने बहुत सारा कमेंट भी किया है, लेकिन अगर आप इस चीज़ को इस प्रोस्पेक्टस में सर्च करेंगे, जैसे कि मैं यहाँ पर डालता हूँ बीसीए और एंटर करेंगे तो यहाँ पर ये आपको मिल जाएगा। तो इस कॉमन प्रोस्पेक्टस में ही बताया गया है bachelor of computer application BCA new. तो इस बार ये जो आपका बीसीए प्रोग्राम है इसका सिलेबस चेंज किया गया है, जो कि यहाँ पर क्लिक करने के बाद बीसीए न्यू का सभी डिटेल ओपन होकर के आ जाता है। तो सब्जेक्ट वगैरह आप यहाँ पर देख सकते हैं कि क्या कुछ बदलाव वगैरह किए गए हैं, कितने क्रेडिट वगैरह के हैं, और नीचे करेंगे तो यहाँ पर ये आपको मिल जाएगा। जैसे कि देख सकते हैं जो एमसीए था उसको भी चेंज किया गया था और उसको एमसीए न्यू कर दिया गया था। अगर एंटर करते हैं तो यहाँ पर ये आपको मिल जाएगा और यहाँ पर ये बीसीए भी मिल जाएगा। तो कॉमन प्रोस्पेक्टस में दिया गया है, तो यहाँ पर ये जो पोर्टल है यहाँ पर भी बहुत जल्द इसको अपडेट कर दिया जाएगा, फिर आप इसमें Admission ले सकते हैं। ये तीन साल का है और आपका Admission इसमें छह साल तक वैलिड रहेगा और पर सेमेस्टर आपका फीस रहेगा आठ हजार रुपए। और इसमें आप जनवरी सेशन और जुलाई सेशन में Admission ले सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर अभी और भी ऐसे बहुत सारे प्रोग्राम कोड है जिसे अपडेट नहीं किया गया, लेकिन वो कॉमन प्रोस्पेक्टस में है, तो कॉमन प्रोस्पेक्टस में दिया गया है। तो ये जो Admission का पोर्टल है यहाँ पर भी बहुत ही जल्द अपडेट कर दिया जाएगा, आपको कुछ दिन इंतजार करना होगा, फिर आप इसमें Admission ले सकते हैं। और अगला जो अपडेट है, आपको पता होगा कि अगर आप B A M bachelor of arts, B com F bachelor of commerce और B S C M bachelor of science programme में Admission लेते हैं, आप एस सी या फिर एस टी कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं और आपके पास इसका सर्टिफिकेट है, तो जो Admission फीस रहता है, ये जो Admission फीस आपका नहीं लगता है, सिर्फ तीन सौ रुपये रजिस्ट्रेशन फीस जो कि यहाँ पर बताया गया है और दो सौ रुपये डेवलपमेंट फीस बस आपका यही लगता है। लेकिन पोर्टल पर अभी क्या है कि एरर चल रहा है, एक प्रॉब्लम है, यानी कि Admission का पोर्टल पूरी तरीके से अपडेट नहीं हुआ है। अगर इस प्रोग्राम में अभी आप Admission का फॉर्म फिलअप करेंगे तो आपसे पूरा फीस मांगा जाएगा। तो आपको क्या करना है, कुछ दिन इंतजार करना है। जो यहाँ पर ये चीजें बताया गया है, ये चीजें Admission Portal पर बहुत ही जल्द अपडेट हो जाएगा। उसके बाद जब आप Admission का फॉर्म फिलअप करेंगे तो यहाँ पर आपको फीस में छूट दिया जाएगा। तो उसके लिए आप कुछ दिन इंतजार कीजिए, उसके बाद आप यहाँ पर देखिए तो जो Admission फीस में छूट का ऑप्शन है वो आपको मिल जाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि सभी अपडेट आपको मिलते रहे। और आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।